डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों का स्वागत है आपके ये अपने चैनल एसआरएस क्लासेज में। और मैं आज आप लोग को Class 9 English का जो पोएट्री का दूसरा चैप्टर है Sympathy, जिसका हिंदी मीन्स होता है सहानुभूति, जो कि कंपोज किया गया है Charles Mackay के द्वारा, उसका हिंदी एक्सप्लेनेशन बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले जानना ये आवश्यक है कि आखिर ये चैप्टर किस पर आधारित है। तो मैं आप लोग को बता दूं कि जो Charles Mackay जी हैं वो इन्होंने इस चैप्टर Sympathy में धन और Sympathy के बीच डिफरेंस बताया है और दोनों में बताया है कि धन बड़ा है कि सहानुभूति, अर्थात सबसे बड़ा कौन है धन और सहानुभूति में। तो ये हमें चैप्टर पढ़ने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए फ्रेंड बिना समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कवि Charles Mackay जी कहते हैं, एक बार I lay in sorrow deep distressed, मैं दुख में और गहरे तनाव में पड़ा हुआ था। ले मतलब लेटना या पड़ा हुआ था, और सारो मतलब दुख, और डीप डिस्ट्रेस्ड मतलब गहरे तनाव में। I lay in sorrow deep distressed, मैं दुख में और गहरे तनाव में पड़ा हुआ था। My grief a proud man heard, और मेरे दुख को एक घमंडी व्यक्ति ने सुना। ग्रीफ मतलब दुख और प्राउड मैन मतलब घमंडी व्यक्ति। I lay in sorrow deep distressed, my grief a proud man heard, मैं दुख में और गहरे तनाव में पड़ा हुआ था और मेरे दुख को एक घमंडी व्यक्ति ने सुना। His looks were cold, और उसकी जो दृष्टि थी वो उदा उदासीन थी, अर्थात उसमें कोई एक्सप्रेशन नहीं था। He gave me gold, उसने मुझे रुपए दिए। गोल्ड का मतलब यहाँ सोने से नहीं रुपए से होगा। He gave me gold, उसने मुझे रुपए दिए। But not a kindly word, लेकिन सहानुभूति का एक भी शब्द नहीं कहा। काइंडली वर्ड मतलब दया भाव या दया रूपी शब्द, but not a kindly word, लेकिन दया का एक शब्द भी नहीं कहा, सहानुभूति का एक शब्द भी नहीं कहा। जैसे मान लीजिए आप बीमार रहते हैं और कोई आता है कहता है भगवान करे आप ठीक हो जाएं, लेकिन ऐसा कुछ उस व्यक्ति ने नहीं कहा, केवल रुपए दे दिया। माई सारो पास्ड, और मेरा दुख समाप्त हो गया। कभी कहते हैं माई सारो पास्ड, मेरा दुख समाप्त हो गया। I paid him back, मैंने उसको लौटा दिया। क्या लौटा दिया? The gold he gave me, जो धन उसने मुझे दिया था। My sorrow past, I paid him back the gold he gave me. मैं कभी कहते हैं कि मेरा दुख समाप्त हो गया और मैंने उसे वह धन लौटा दिया जो कि उसने मुझे दिया था। Then stood erect, और छाती तान कर, एंड स्पोक my thanks, और मैंने उसे धन्यवाद दिया। Then stood erect and spoke my thanks, फिर मैंने छाती तान कर उसे धन्यवाद दिया। एंड ब्लेस्ड his charity, और उसके दान के लिए उसे आशीर्वाद दिया। ब्लेस्ड मतलब आशीर्वाद दिया और चैरिटी मतलब दान, और स्टूड इरेक्ट मतलब छाती तान कर।
आई ले इन वांट, मैं परेशानी में पड़ा हुआ था, इन ग्रीफ दुख में था, एंड पेन और कष्ट में था। I lay in want in grief and pain, मैं परेशानी में लेटा हुआ था, दुखी था और कष्ट में था। A poor man passed my way, और एक गरीब आदमी मेरे सामने से गुजरा। ही बाउंड my head, उसने मेरा सिर दबाया, बाउंड मतलब दबाना। He gave me bread, और उसने मुझे भोजन दिया। He watched me night and day, और उसने दिनों रात मेरी देखभाल की। वाच्ड मतलब ध्यान देना, देखभाल करना। I lay in want in grief and pain, मैं परेशानी में लेटा हुआ था, दुखी था और कष्ट में था। A poor man passed my way, और एक गरीब व्यक्ति मेरे सामने से गुजरा। He bound my head, he gave me bread, उसने मेरा सर दबाया और उसने मुझे भोजन दिया। He watched me night and day, और उसने दिनों रात मेरी देखभाल की। How shall I pay him back again, और मैं कैसे उसको वापस लौटाऊं। For all he did to me, जो कुछ उसने मेरे लिए किया। How shall I pay him back again for all he did to me, मैं उसे कैसे वापस लौटाऊं जो कुछ उसने मेरे लिए किया। अर्थात कहने का मीन्स ये है कि जो कुछ उसने मेरे लिए किया उसका कर्ज मैं कैसे उतारूं। Oh gold is great but greater far is heavenly sympathy. देखिए कितनी बढ़िया लाइन है। कवि कहते हैं ओह गोल्ड is great, वास्तव में जो धन है वो महान वस्तु है। But greater far is heavenly sympathy, किंतु धन से बढ़कर ईश्वरीय सहानुभूति है। ओह गोल्ड is great, ओह धन महान वस्तु है वास्तव में, but greater far is heavenly sympathy, लेकिन धन से बढ़कर ईश्वरीय सहानुभूति है। अर्थात कहने का मीन्स है कि टोटल निष्कर्ष यही है कि धन तो महान वस्तु है जीवन में, लेकिन उससे बढ़कर सहानुभूति है, किसी की सहायता करना है, किसी पे दया दिखाना है। तो इस पाठ से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें सबकी देखभाल करनी चाहिए, सबके प्रति दया दिखाना चाहिए, क्योंकि इसको लौटाया नहीं जा सकता।